नमस्कार दोस्तों, मैं Dr. Pranjali आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूं मेरे इस यूट्यूब चैनल में। दोस्तों आज हम बात करेंगे चेहरे पर निखार लाने के लिए, हमारी जो स्किन है उसको कैसे कसाव लाया जाए, उसमें टाइटनेस लाने के लिए, साथ ही जो आपकी स्किन बहुत रफ हो गई है उसको रिकवर करके स्मूथ और फ्लॉलेस बनाने के लिए। दोस्तों आज मैं आपको ऐसा तरीका बताऊँगी कि अगर आप उसको रात में अप्लाई करेंगे तो आपको नेक्स्ट डे इवन सुबह में ही डिफरेंस फील होने लगेगा। जी हाँ दोस्तों, आज हम बात करेंगे vitamin E के ऑयल के बारे में एक्सटर्नली यूज़ करने के लिए कि आपको कैसे यूज़ करना है जिसका आपको बहुत ही क्विक रिस्पॉन्स देखने को मिले। दोस्तों आज हम इस वीडियो में पूरी तरह से डिटेल में जानेंगे, तो ये वीडियो दोस्तों आपके लिए बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव है, आप इसको अंत तक ज़रूर देखें और मेरे साथ बने रहें दोस्तों। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों चेहरे के निखार और चमक के पीछे आपसे मैं बात करूं तो दो फैक्टर बहुत ज़्यादा रोल प्ले करते हैं, एक है एक्सटर्नल, दूसरा है इंटरनल। इंटरनल में हम बात करें, अगर आपकी इस इंटरनल ऑर्गन्स जो हैं अगर अच्छे नहीं हैं तो आपके चेहरे पर वो चमक, वो निखार नहीं दिखेगा। अब कौन-कौन सी बीमारियां ऐसी हो सकती हैं दोस्तों? अगर आप किसी क्रॉनिक डिजीज़ से सफ़र हैं, लंबे समय से आप किसी बीमारी से ग्रसित हैं, आपका पेट साफ नहीं रहता, आप में पानी की कमी है, मीन्स आपकी स्किन बहुत ज़्यादा डिहाइड्रेटेड है, या फिर आपका ब्लड प्यूरिफाइड नहीं है, आपके शरीर में न्यूट्रिशन की कमी है, ये तमाम फैक्टर आपके चेहरे पे दिखाई देते हैं। ये सारी चीज़ें जो आपके अंदर चल रही हैं, अगर इनका संतुलन गड़बड़ है तो ये चीज़ें आपके चेहरे पे दिखेंगी, आपका चेहरा बहुत डल, रूखा सा, बेजान सा दिखेगा। और यही आप इसके अपोजिट बात करें, अगर ये सारी चीज़ें आपकी संतुलन में चल रही हैं, सारी चीज़ें अच्छे से मैनेज हैं, तो आपके चेहरे पे एक अलग सा निखार दिखेगा, आपकी स्किन पे चमक दिखेगी। लेकिन इसके साथ साथ दोस्तों इन एक जो एक्सटर्नल फैक्टर है वो भी बहुत ज़्यादा रोल प्ले करता है। आपको जो आप एक्सटर्नली जो अपने स्किन पे लगाते हैं, तो आजकल लोग स्किन को फ्लॉलेस दिखाने के लिए, चमकदार दिखाने के लिए बहुत ज़्यादा केमिकल का प्रयोग करते हैं, कॉस्मेटिक प्रयोग करते हैं, जिसके वजह से उनकी स्किन पे सुधार होने के बजाय और ज़्यादा नुकसान होना शुरू हो जाता है। स्किन बहुत ज़्यादा डल, ड्राइनेस दिखती है, अनइवन टोन दिखने लग जाता है। ये कारण होता है आपके शरीर पे बहुत ज़्यादा एक्सटर्नली केमिकल एक्सपोजर का। लेकिन दोस्तों मैं इन इसके साथ साथ फ्लॉलेस या निखार वाली स्किन के लिए मैं एक चीज़ और आप लोगों के साथ क्लियर करना चाहूँगी। बहुत लोगों के दिमाग में ये मिसकंसेप्ट होता है कि अगर कोई बहुत सुंदर है, गोरा है, बेसिकली गोरे की बात करें तो ही वो अच्छा, उसकी स्किन अच्छी, वो सुंदर माना जाएगा। जबकि दोस्तों जो हमारा भारतीय परिवेश है उसमें वीटिश कॉम्प्लेक्शन को ही सबसे ज़्यादा आइडल माना जाता है। और इवन जो बहुत लोग जो सांवले कॉम्प्लेक्शन के हैं या फिर थोड़े से डार्क हैं, उनके अंदर एक इन्फीरियरिटी आती जाती है और ये इन्फीरियरिटी लाने का कारण हमारा समाज ही है। वो उनको इस निगाह से देखता है कि हाँ अगर वो डार्क कॉम्प्लेक्शन के हैं तो वो शायद उतने सुंदर नहीं है। बट बिल्कुल ऐसी गलत चीज़ है। इवन जो थोड़े से लाइट डार्क कॉम्प्लेक्शन के लोग होते हैं उनमें फ़ीचर्स बहुत अच्छे होते हैं और उनकी भी स्किन उतनी ही अच्छी हो सकती है जितने फेयर कॉम्प्लेक्शन वाले लोग की होती है। बस थोड़ा सा मेलेनिन फ़र्क होता है और कोई भी चेंजेस नहीं होते। तो अगर प्लीज़ आपका थोड़ा सा कॉम्प्लेक्शन कम है तो अपने अंदर इन्फीरियरिटी बिल्कुल ना फील करें। आप ये समझें कि ईश्वर ने आपको बनाया है और उसके पीछे अपने बहुत ज़्यादा पैसे वेस्ट ना करें। बहुत सारी कंपनीज़ आपको बड़े महंगे महंगे प्रोडक्ट्स बताती हैं जिनसे आपकी मेलेनिन को कम कर देंगी। दोस्तों आप सिर्फ और सिर्फ अपने पैसे का वेस्ट कर रहे हैं। आपकी जो मेलेनिन है वो आप एक्सटर्नली ऐसे आप नहीं कम कर सकते जब तक आपके स्किन पे बहुत सीवियर केमिकल्स का एक्सपोजर ना किया जाए। और अगर ऐसा कोई दावा करता है हार्डली एक से दो टोन ही वो बढ़ा सकते हैं, इससे ज़्यादा टोन आपका नहीं बढ़ सकता। तो अगर आप डार्क कॉम्प्लेक्शन के हैं तो आप उसके साथ ही अपने आप को कॉन्फिडेंस फील करें, खुश रहें, अपनी स्किन को अच्छा रखें। आप अपने डार्कर कॉम्प्लेक्शन में भी उतने ही सुंदर लगेंगे जितने एक फेयर कॉम्प्लेक्शन वाला लगता है दोस्तों। तो चलिए अब बात करते हैं दोस्तों vitamin e oil के बारे में। Vitamin e oil दोस्तों, वैसे तो अगर देखा जाए इंटरनली अगर हम vitamin e की बात करें तो हमारे शरीर में बहुत ही कम चांसेस ऐसे होते हैं कि शरीर में vitamin e की कमी हो, क्योंकि हम जो फूड लेते हैं जिसमें जो ऑयल यूज़ होता है, इवन हम अगर फास्ट फूड भी खाते हैं, पैक्ड आइटम्स खाते हैं, उन सभी से हमें थोड़ा बहुत vitamin e मिल जाता है। तो देखा गया है कि शरीर में vitamin e की एज सच कमी नहीं होने पाती, लेकिन एक्सटर्नली अगर आप उसका प्रयोग करते हैं तो वो आपकी स्किन को बहुत ज़्यादा शाइनी, एक स्मूदन इफेक्ट देने वाली, उसको हाइड्रेट रखने वाली हो सकती है। तो अगर आप लाइक आप की स्किन बहुत ज़्यादा ड्राई है, आपको बहुत फ्लेकी सी फील होती है कि पपड़ी जैसी जमी सी लगती है आपकी स्किन में, तो आप vitamin e के कैप्सूल्स का यूज़ करें। किसी भी मेडिकल स्टोर पे आपको ईजिली मिल जाएगा। Evion 400 I think evion capsule के नाम से आता है। इवन और भी बहुत सारे ब्रांड्स होंगे, आप कोई भी ब्रांड यूज़ करें। इसको आप उसके छोटे से ऐसे ग्रीन कलर के कैप्सूल्स आते हैं, आप उसको लेके आएँ और उसको आपको प्रयोग कैसे करना है, रात में कम से कम आधे घंटे पहले अपने सोने से लगाएं कि वो तब तक आपके शरीर में एब्जॉर्ब हो गया हो, जज्ब हो गया हो अच्छे से। आप बहुत लोगों को ऐसा होता है कि कभी-कभी रैशेस डेवलप होने लगते हैं अगर वो डायरेक्ट अप्लाई करते हैं स्किन पे, तो आप इसको थोड़ा सा जो ऑलिव ऑयल है उस बहुत थोड़ा सा अमाउंट में उसके साथ इसको मिला के लगा सकते हैं। या जिनको कोई परेशानी नहीं होती वो उस ऑयल को लें, अपने फेस पे लगा के बहुत अच्छे से रब करें और उसको थोड़ा सा एब्जॉर्ब होने के लिए छोड़ दें।
और उसके बाद सोने जाएं। इसलिए मैंने थर्टी मिनट्स का गैप दिया आपके सोने और लगाने के बीच में, क्योंकि आप तुरंत लगा के जाएंगे तो इतना ऑयली होता है कि वो आपके बेडशीट्स को या आपके पिलो कवर्स को ख़राब कर सकता है। तो आप half an hour around gap कर लीजिए और लगा के छोड़ दीजिए और रात भर आप इसको लगा के रखें और सुबह उठ के आप उसको हल्के से गुनगुने पानी से अपने चेहरे को धोइए। उससे क्या होगा, जो ऑयल है वो गुनगुने पानी से वो हट जाएगा और आपकी skin from the first day दोस्तों बहुत ज़्यादा सॉफ्ट और एक, एक अलग सी चमक आपको अपने चेहरे पे दिखने लग जाएगी। तो आप इसका डेली यूज़ कर सकते हैं या हफ्ते में दो से तीन बार भी आप अगर प्रयोग कर रहे हैं तो विद इन अ मंथ आपको अपनी, आप अपनी पिक्चर क्लिक करके रखें कि आपकी पुरानी पिक्चर में आप कैसे दिख रहे थे और एक महीने के अंदर आपके अंदर कितना ड्रास्टिकल चेंज आया है। अब कुछ लोगों के लिए मैं प्रिकॉशन बता देती हूँ कि अगर स्किन में बार-बार रैशेस आ रहे हैं तो आप उनका प्रयोग ना करें, और अगर आ, किसी को आ, vitamin e से सेंसिटिविटी है या उनको आ, कभी लेने के बाद से कोई दिक्कत आई है तो इनका प्रयोग वो नहीं कर सकते हैं। और अगर ऑयली स्किन वाले चाहें तो थोड़ा ऑयल लेकर आप लगा सकते हैं, अदरवाइज़ ऑयली स्किन वालों को अगर लगता है कि उसको लगाने के बाद अगर स्किन बहुत ज़्यादा ऑयली हो रही है तो वो भी अवॉइड कर सकते हैं। पर ड्राई स्किन वालों के लिए ये बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल है। आप इसको इवन गर्मियों में भी लगा सकते हैं, थोड़ी मात्रा में लगा रहे हैं तो। ठंड में तो आप रेगुलरली यूज़ करें क्योंकि उस समय हमारे स्किन का मॉइस्चर बिल्कुल उड़ गया होता है, तो आप ठंडियों में तो उसका प्रतिदिन प्रयोग कर सकते हैं। गर्मियों में आप हफ्ते में दो बार भी प्रयोग कर रहे हैं तो इतना सफिशिएंट है। इसके साथ साथ अपने पानी का इंटेक आप बहुत अच्छा रखें। वाटर इंटेक आप जब अच्छा रखेंगे तो आपकी स्किन हाइड्रेटेड रहेगी, उसमें ड्राइनेस नहीं आएगी और आपकी डे बाय डे आपकी स्किन की क्वालिटी अच्छी होती जाएगी। तो दोस्तों आशा करती हूँ आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक करना बिल्कुल मत भूलें, शेयर करें ज़्यादा से ज़्यादा अपने फ्रेंड्स के साथ, फैमिली मेम्बर्स के साथ। और अभी तक अगर आपने चैनल को नहीं सब्सक्राइब किया है, चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करें दोस्तों। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.